लॉकडाउन की शुरुआत हो चुकी है, लोगों में अफरा तफरी का माहौल अभी तक है। उस बीच में आपसे मिलवाने जा रहा हूँ आम आदमी पार्टी के कुछ ऐसे लोगों का आपसे बात होने जा रही है जो लोग लगातार गरीबों की सेवा करने में मशहूर रहे, जैसे अयूब अली खान और राकेश पांडे। वहीं पे इस दिल्ली की धरती पर बिहार से आए हुए फिल्म एक्टर व सामाजिक कार्यकर्ता में मशहूर चेहरा शिवनाथ साहनी जी भी शामिल हैं। मैं पूछना चाहूँगा शिवनाथ साहनी जी को कि दिल्ली में कितनी राहत दे पाई सारी सरकारें? सर, आपको क्या महसूस हो रहा है दिल्ली के अंदर?
देखिए, दिल्ली में काफ़ी कष्ट है अभी मज़दूरों को, खासकर बिहारी मज़दूर हो जो प्रवासी मज़दूर आए हैं यहाँ रोज़गार के के लिए, उनकी रोज़गार की जो समस्या हो, रोज़गार तो बिल्कुल ख़त्म हो गई है। वहीं केंद्र सरकार की जो नीति है वो बिल्कुल ठीक नहीं रही। अचानक लॉकडाउन कर दिया गया, जिससे काफ़ी परेशानी हो गई। जबकि डब्ल्यू एच ओ का जो आदेश था, तीस जनवरी को ही आदेश आ गया था कि लॉकडाउन की।
सर सर सरकारें सीधे सीधे गरीबों मजबूरों को खाना भी दी हैं, लोगों को घर पहुंचाने का भी काम किया है, वैक्सीन की भी तैयारी कराई है, हॉस्पिटल की भी तैयारी है, जिनका दावा हमेशा पत्र आ, आ, पत्राचार के माध्यम से समस्त हिंदुस्तान को पता है। इसमें आपको कितना लाभ मिल पाया, कुछ कहेंगे?
देखिए, लाभ दिल्ली गवर्नमेंट की वजह से तरफ से यहाँ खाना का वितरण हुआ है। शुरू में सेकंड जो लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन टू में तक खाना का हुआ।
यानी केवल खाना। सर, आम आदमी पार्टी से अयूब अली खान जी, मैं आपसे जानना चाहता हूँ, केवल खाना ही दे पाई दिल्ली सरकार?
सर ये देखिए, ये राजनीति हम नहीं करते, हम खाना भी दे रहे हैं, हम राशन भी दे रहे हैं और हमें रात को दो दो बजे तक कॉल आ रही है आती है कि हम फंसे हुए हैं, हम हॉस्पिटलाइज भी करा रहे हैं, सैनिटाइजिंग भी करा रहे हैं और जो बाहर जाने और उनके जाने की व्यवस्था हमारे सीएम साहब ने कर दी है और कल ही ऐलान किया है कि सारा खर्चा दिल्ली सरकार बर्दाश्त करेगी, चाहे दिल्ली आने वाला हो या दिल्ली से जाने वाला हो।
वाह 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 भाई साहब, लगभग 45 दिन हो चुका लॉकडाउन का, अभी तक दिल्ली सरकार सब किसको किसको भेजे?
देखिए, पैंतालीस दिन पैंतालीस दिन पैंतालीस दिन में अभी घोषणा हुई है, राज्य सरकार और केंद्र सरकार की घोषणा हो रही है। घोषणाएँ के साथ साथ कंडीशन भी रखा जाता है। कंडीशन है कि आप मेडिकल ट्रीटमेंट करा के दीजिए, मेडिकल की सर्टिफिकेट दीजिए, आप जा कर के एसीपी से ऑर्डर करा के आइए। उसके बाद ये है कि फिर टिकट लीजिए। अब जा कर के सरकार, केंद्र सरकार कहती है टिकट का पैसा मैं पंद्रह पचासी परसेंट दे रहा हूँ, राज्य सरकार कहती है कि मैं दे रहा हूँ। इधर कांग्रेस पार्टी शोर मचा रही है कि आ, मैं किराया दे रहा हूँ, तो किराया दे कौन रहा है? आखिर किराया अगर कोई पार्टी दे रही है या केंद्र सरकार राज्य सरकार दे रही है, तो जो मजदूर के हाथ में जो टिकट होती है, बिहार में जाके दिखाते हैं कि मैं टिकट लेके आया हूँ, वो टिकट फिर कहाँ से आती है? ये सोचने का विषय है। और सरकार को नीच स्तर से लेकर के सोचना चाहिए, गरीबों के बारे में सोचना चाहिए। 45 दिन कोई व्यक्ति कैसे रह सकता है भूखे? दिल्ली हो, महाराष्ट्र हो, देखिए कि 16 व्यक्ति की जान चली गई पैदल आने की वजह से। राज्य सरकार और केंद्र सरकार जो है वो राजनीति करती है, एक दूसरे को खींचातानी करती है कि मेरी गलती नहीं है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये राज्य सरकार की है। राज्य सरकार कहती है रिस्पॉन्सिबिलिटी केंद्र सरकार की है, एक दूसरे पे थोपते हैं। बट इसमें मरता कौन है अधिकतर? मजदूर, गरीब और प्रवासी मजदूर मरते हैं, जिस पर कोई सरकार संज्ञान नहीं ले रही है।
लेकिन आम आदमी सरकार भैया जनता की है, गरीबों की है। राकेश पांडे जी, आम आदमी से क्या कहना चाहेंगे?
सर, एक नई तरीके का जो नई तरीके की ये बीमारी है, जैविक हथियार एक तरीके से मान लिया जाए कि जो हमें नई तरीके का अनुभव, पहली बात तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि एकदम से अगर कोई भी चीज़ बगैर किसी प्लानिंग के लॉकडाउन कर दिया जाए, बगैर किसी प्लानिंग के नोटबंदी कर दिया जाए, बगैर किसी प्लानिंग के जीएसटी कर दिया जाए, जो भी केंद्र सरकारें प्लान बनाती है एकदम अचानक से करती है, जिससे आम आदमी, गरीब आदमी, मजदूर आदमी को संभालने का बिल्कुल मौका नहीं मिलता है। इसलिए इस लॉकडाउन में एक नई तरीके का अनुभव था, जो जो सरकारें हमारी
अनुभव, क्या दिल्ली सरकार अनुभव विहीन है सर? खान साहब।
सर ऐसा है, दिल्ली सरकार आप अच्छी तरह जानते हैं कि हमारी सरकार कुछ दिनों की सरकार है। सारे अफसर थे, कोई हमारे यहाँ नेता नहीं था, सब अपने अपने नौकरियाँ छोड़ छोड़ के हमारे आम आदमी पार्टी में आए हैं। उसके बाद में भी जिस दिन से लॉकडाउन हुआ उससे एक दिन बाद ही संजय सिंह जी जो हमारे एमपी हैं राज्यसभा के, आठ हज़ार आदमियों का खाना डेली बंटवा रहे हैं, डेली रेगुलर, जिसमें दो दिन मैं भी बांट कर आया हूँ अपनी अपनी गाड़ी से। और उसके बाद में आप सेंटर पर देख रहे हैं, उसके दो दिन बाद से सेंटर चालू हो गए थे। मेरे सेंटर पर जब तक हम खड़े हुए हैं, मैं हूँ या पांडे जी हैं, कोई भूखा नहीं जाता। मैं चैलेंज करता हूँ, अगर कोई ये कह दे कि खान साहब ने एक दाना खाया या पांडे जी कुछ लेके गए हैं या हमारे सेंटर से कोई भूखा गया है।
सर सर साहनी साहब, आप तो पूरी दिल्ली में कितने दिनों से फल फ्रूट और भोजन का वितरण भी किए हो, तो आपको क्या लगता है आपके बगल में आम आदमी पार्टी का भोजन पहुंचता है?
देखिए, आम आदमी आम आदमी पार्टी की तरफ से जो खाने पीने की व्यवस्था है, चावल की व्यवस्था की गई, राशन की व्यवस्था की गई है, वो कुछ ना कुछ सही है और की गई है। मैंने शुरू में अब जैसा कि आपको कहा कि शुरू में ऐसा हुआ था कि बटा है, बट 45 दिन आपको लग गए ये फैसला लेने में कि बिहारी मजदूर को या दिहाड़ी मजदूर को, प्रवासी मजदूर को गांव भेजने के लिए जो डिसीजन लेना पड़ा, जिसमें आपको 45 डेज़ का समय लग गया, ये एक सोचने का विषय है। 45 दिन कोई व्यक्ति घर से बाहर कैसे रह सकता है, बिना खाए कैसे रह सकता है, बिना दवा की कैसे रह सकती है? आपकी फैक्ट्रियां बंद हो गई। सबसे पहली बात तो लॉकडाउन, जिस लॉकडाउन की आप चर्चा करते हैं कि लॉकडाउन है, इसमें घर से बाहर नहीं निकलना है, मजदूरी को मजदूरी नहीं करने देना है, और आपने दारू की दुकानें खोल दी। वो कौन सा लॉकडाउन है जो दारू की दुकानें, जब दारू की दुकानें खोल दी तो आपको रिक्शा ठेला वाले को खोल देना चाहिए, टेंपू टैक्सी वाले को खोल देना चाहिए, ओला उबर वाले को खोल देना चाहिए। जगह जगह अभी पच्चीस हज़ार से ज़्यादा लोग पहाड़गंज में फंसे हैं होटल में, जो आ, अन्य राज्य से लेकर के और स्टाफ तक तीस हज़ार लोग फंसे हैं, उसके लिए कोई ढाबा की व्यवस्था आपने की, कोई होटल की व्यवस्था खाने के लिए किया? जो पैसे जिनके पास है वो भी नहीं खा सकते हैं, क्योंकि उनके पास वो व्यवस्था नहीं है कि होटल से निकल के बाहर जाके वो ढाबा में खाना खा सकता है। पैसे अच्छे इंसान के पास पैसा है तो भी भूखा मर रहा है।
खान साहब, बहुत बड़ा सवाल है, रमज़ान का पाक महीना है, रमज़ान का पाक महीना खान साहब।
सर उसका जवाब मैं दे मैं हाँ।
ओरिजिनल बात, पार्टी सुनिए, पार्टी सट के ओरिजिनल बात। एक गरीब को, एक गरीब को चाय पीने की औकात नहीं है रोड पे।
बिल्कुल ओरिजिनल बात कह रहा हूँ। पहाड़ का पहाड़गंज
एक गरीब चाय नहीं पी सकता रोडों पर, दारू पी सकता है। यह है तुम्हारी दिल्ली सरकार।
उसका उसका जवाब हम देते हैं।
बताओ क्या कहना चाहते
हम चैलेंज करते हैं पहाड़गंज के जितने आदमी आए हैं कम से कम अस्सी परसेंट पहाड़गंज से हमारे यहाँ खाना लेने आते हैं। रात को दो दो बजे खाना हमने पहुँचाया। जो होटल से कहता है हमें निकाल दिया।
खान साहब, दो टाइम खाना, दो टाइम दो टाइम खाना आप देते हो।
सुनिए। सर, दो टाइम खाना देते हैं।
इन्होंने इन्होंने ऐसे समाज सेवी आपसे पूछ रहे हैं, आप एक कप चाय नहीं दे सकते हो रोड पे, लेकिन दारू दे सकते हो।
सर ये दारू का फैसला हमारे नहीं सेंट्रल गवर्नमेंट ने पूरे भारत में खुलवाए हैं सिर्फ़ दिल्ली में नहीं है। जब सेंटर गवर्नमेंट हमको पैसा नहीं दे रही दिल्ली सरकार को पैसा नहीं दे रही है टैक्स नहीं आ रहा है तो कहाँ से आएगा?
दिल्ली सरकार, सर सर, इन्होंने बोला दिल्ली सरकार दिल्ली सरकार नहीं है सेंट्रल गवर्नमेंट।
देखिए रेवेन्यू की टेंशन थी आपको, एक दिन में पाँच करोड़ की कमाई आपने की दारू से, तो आपको टेंशन थी कि हमारा रेवेन्यू कहाँ से आएगा, हम सैलरी कहाँ से देंगे, ये सारी टेंशन आपको थी।
जी जी जी।
बस जनता क्या खाएगी, भूखे जो बेरोज़गार है उसको रोज़गार मिलेगा कि नहीं, इस बात की टेंशन नहीं थी। आपको उन गरीबों के लिए भी विचार करना चाहिए था। और लॉकडाउन की जहाँ तक सवाल है, बाकी लोग एट्टी परसेंट लोग हैं वो घर में रहे और दारू पीने के लिए लोग हज़ारों हज़ार की संख्या में लाइन लगे। लॉकडाउन का पालन कहाँ हो रहा है? दिल्ली सरकार क्यों नहीं गंभीरता से सोचती है? रेलवे से भेजने के लिए आप कंडीशन लगाते हैं कि एक बोगी में तीस से ज़्यादा लोग नहीं जाएंगे, इसका प्रमाण होगा, मेडिकल जांच होगी, एसडीएम मुहर लगाएंगे। तो ये सब व्यवस्था आप दारू पे भी कीजिए, या दुकानें खोलनी थी दारू की तो टैक्सी, ऊबर, ओला जो गरीब परिवार चलाते हैं उनका भी आप रोज़गार चालू कर दीजिए दिल्ली सरकार से।
देखा आपने, बहुत बड़ा सवालों के घेरे में फंसी आम आदमी की सरकार।
सर उसका जवाब
दिल्ली बार बार पूछती है खान साहब, आप किसी रमजान के इस पाक महीने में एक मुसलमान को लाठी मारा जाता है जब वो अपने लिए फ्रूट लेने जाता है, लेकिन दारू लेने के लिए कैसी बड़ी लाइन लग रही है?
सर देखिए उसके लिए मैं बताता हूँ टैक्सी वालों को पाँच हज़ार रुपये महीना दे रहे हैं बैटरी रिक्शा वालों को पाँच हज़ार रुपये महीना दे रहे हैं ऑटो वालों को पाँच हज़ार रुपये महीना दे रहे हैं प्लस हम राशन की किटें बांट रहे हैं दवाई की कोई कमी नहीं है किसी हॉस्पिटल में सुविधा की कोई कमी नहीं है। आज दिल्ली सरकार के जितने हॉस्पिटल में मरीज़ हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के हॉस्पिटल में नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट के हॉस्पिटल में एक घंटे में भगा देते हैं हमारा कोई हॉस्पिटल किसी मरीज़ को नहीं भगा सकता ये चैलेंज कर रहा हूँ मैं। मैं चैलेंज कर रहा हूँ दिल्ली सरकार की तरफ़ से कि कोई भी मरीज़ हमारा हॉस्पिटल में आए।
दो टाइम दो टाइम, दो दो टाइम भोजन की गारंटी है।
दूसरे
देखिए, दिल्ली गवर्नमेंट की जो भी योजनाएं चल रही है, अभी टोकन सिस्टम आया था बीच में कि अनाज जिसके पास नहीं है राशन कार्ड वो अपना टोकन लाए।
दो दो टाइम दो टाइम।
टोकन की अभाव है, सर्वर उसका डाउन है। जो सरकारें वादा करती है, या केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, उस पर कमेंट जो करती है उस पर खरा नहीं उतरती है। ज़मीनी हकीकत कुछ और होती है। और मीडिया में अब देख लीजिए कि बिहार में हमारे माननीय नीतीश कुमार जी, बिहार के मुख्यमंत्री, पहले कहते थे कि हम मजदूर को लाएंगे नहीं। दूसरी बात कह फिर कहते हैं कि मजदूर आ गए हैं यहाँ पे तो इक्कीस दिन क्वारंटाइन में रखेंगे। दूसरी उन्होंने आदेश पारित किया कि कोई भी मीडिया क्वारंटाइन सेंटर नहीं जाएगा। एक हज़ार रुपये प्रति व्यक्ति के खाते में डाले जाएंगे। आज तक किस व्यक्ति के खाते में एक एक हज़ार रुपये डाले गए? केंद्र सरकार की जो योजना चली, पाँच किलो चावल देने की और एक किलो दाल देने की योजना चली, एक किलो दाल तो आज तक नहीं मिला। आप ये बताइए कि एक व्यक्ति को पाँच किलो चावल मिलेगा या एक किलो दाल मिलेगा और तीन महीने तक फ्री मिलेगा। एक किलो चावल अठारह रुपये की है और एक किलो दाल साठ रुपये की है, तो अठारह पच्चीस नब्बे रुपये का चावल हुआ और साठ रुपये का दाल, डेढ़ सौ का फ़ायदा एक महीने में एक व्यक्ति को होता है। तो तीन महीने में साढ़े चार सौ रुपये का फ़ायदा होता है एक व्यक्ति को केंद्र सरकार से। जबकि कार्ड बनाने का खर्चा पैंतीस रुपया, वहाँ जो काम करने वाली, जो समूह में काम करने वाली जो महिला हैं, जो फॉर्म फिलअप करती है राशन बनाने की, वो पैंतीस रुपये लेती है। एसडीओ या ब्लॉक स्तर पे जो कार्ड बनाने जाते हैं, वहाँ उसमें पाँच सौ रुपया का खर्चा बैठता है कार्ड बनाने में। फ़ोटो स्टेट कराने के लिए देना है, इसमें ढेर सारी परेशानियाँ होती है।
सर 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 सर, पूरा हिंदुस्तान बना जेल खाना, आप सबको दो टाइम का तो भोजन दे रहे हो, ये गारंटी आपकी है खान साहब।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हमारी गारंटी है।
लेकिन लेकिन सुनिए, आप चाय पीते हो, अरविंद केजरीवाल चाय पीता कि नहीं पीता है?
दूसरे मैं इनकी सब चाय पीते हैं।
दुनिया क्यों नहीं चाय पी सकती? उसके बाप का गुलाम लगी है क्या?
बिल
पूछता है हिंदुस्तान। खान साहब जवाब दो।
बिल्कुल सब चाय पी सकते हैं। हमारे पास सेंटर पे जो हमें सुविधा दी है, हम दो टाइम का खाना दे रहे हैं, प्लस हर हर किसी के घर में राशन भेज रहे हैं। ये हम चैलेंज करते हैं कि अब हम राशन डबल दे रहे हैं। पहले हम एक आदमी को चार किलो दे रहे हैं, अब हम आठ किलो दे रहे हैं।
ये केवल राशन देंगे भैया, ये ये
मैं मेन
राशन डबल दे रहे हैं। दूसरे सुनिए सुनिए
सुनिए, वो, वोट लेते समय दारू
बात
सुनिए सुनिए सुनिए
बांटे, आज भी दारू खुलवा दिए।
देखिए,
ये केवल राशन देते हैं,
सुनिए सुनिए,
राशन
लेकिन गरीबों को भोजन।
ये आदमी जिंदा खड़ा है सामने।
देखिए, मेन मेन जो समस्या है, राशन आप देते हैं, ठीक है, राशन आप देते हैं, तो गेहूं जो देते हैं, क्या गेहूं लोग खा के जिएगा?
पांडे जी आपके पास आता हूं मैं।
उसके लिए पानी की आवश्यकता होती है, उसके लिए
एक इंसान को साहब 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 सर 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 आप बुद्धिजीवी आदमी हैं, एक इंसान को क्या क्या आवश्यकता होती है?
सब्जी की आवश्यकता होती है,
चाय पानी बिस्कुट और सब्जी, तेल साबुन सब ना।
तेल, साबुन, सैनिटाइजर, मास्क।
दिल्ली के अंदर कहीं प्याऊ नहीं है, गरीब कहाँ जाएंगे?
कहाँ जाएंगे बताइए आप?
गरीबों को क्या कर पाई आज तक आम आदमी सरकार?
पानी।
पांडे जी बहुत खाना दे रहे हो भाई, पांडे जी बहुत खाना दे रहे हो, किसको पानी किसको दिया आपने?
सर जी ऐसा है कि सर बिल्कुल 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 हमने देखिए, हमने अपनी तरफ से सरकार ने और हमारे वॉलंटियर्स ने दिन रात मेहनत करके लोगों के पास अगर खाना भी पहुंचाया है तो पानी भी उनको पिलाया है। हमने
हमने यहाँ भी पानी
कौन सा
लोगों ने
बांटा है।
कौन सा प्याऊ खुला है खान साहब?
बिल्कुल नहीं, प्याऊ नहीं खुला।
कौन सा प्याऊ खुला?
हमने यहाँ पॉलीथीन बांटी है, पानी की पन्नी बांटी है, हमने यहाँ कैंपा बांटी है, हमने यहाँ फ्रूटी बांटी है।
कितनी कितनी?
कम से कम
एक दिन में पांच लीटर पानी हर व्यक्ति की आवश्यकता है, कहाँ मिलता है?
भाई साहब एक दिन में हमने पाँच पाँच सौ बोतल बांटी है, पाँच पाँच सौ एक एक दिन में इसी सेंटर पे।
इस पार्क में रहने वाले लोग कहाँ पानी पीते हैं बता सकते हैं? अगर मंदिर का सहारा ना हो तो बताइए जरा।
ये पार्क वाले जो है इनके पास में पानी का कनेक्शन नहीं है, लेकिन ये स्कूल से इनको पानी मिलता है, ये पानी पीते, बगैर पानी पीकर जल ही जीवन है, बगैर पानी के कोई जी नहीं रहा है, पहली बात।
बगैर पानी कोई नहीं रहता।
और दूसरी बात सुन लो सर, जल ही जीवन है। और दूसरी बात, जहाँ रही बात दिल्ली सरकार की, जो आप ब्लेम लगा रहे, एक दिल्ली
दिल्ली सरकार पे मैं ब्लेम नहीं लगा रहा, मैं प्रश्न पूछ रहा हूँ। मैं अभी ऐसे व्यक्ति से प्रश्न पूछ रहा हूँ जिन्होंने लगभग इस लॉकडाउन के अंदर में दिल्ली के अंदर उन गरीबों की मदद किया है। शिवनाथ साहनी फ़िल्म एक्टर और सामाजिक कार्यकर्ता, इनसे पूछना चाहता हूँ, आपको चाय मिली कहीं?
ये देखिए ये देखिए, इधर देखिए।
नहीं, चाय की दुकानें यहाँ नहीं है। और जो पहले जब दिल्ली खुली हुई थी तो हर जगह देखा करते थे कि पानी का रेफ्रिजरेटर लगा हुआ है, तो ये व्यवस्था नहीं है। लाखों की लाख संख्या में लोग कहीं पेड़ के नीचे हैं, कहीं रोड पे सोते हैं या कहीं जाकर के मंदिर मस्जिद के पास रहते हैं, बट उनको पानी पीने की जो रेफ्रिजरेटर की व्यवस्था होनी चाहिए, जल विद्युत जल वाले जो हैं वो जाकर के पानी का वो टैंकर लगाए, ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए। इतनी गर्मी में मिनट मिनट में प्यास लगती है और पानी का कोई व्यवस्था नहीं दिल्ली गवर्नमेंट ने नहीं की, राज्य सरकार ने नहीं की, एमसीडी का वही हाल है। तो बहुत ही बुरा हाल है दिल्ली का और अन्य प्रदेशों का भी बुरा हाल है और सरकार को गंभीरता से लेना चाहिए।
मैंने गरीबों को कुछ नहीं पूछा करना। लॉकडाउन क्या कहता है? लॉकडाउन जेल है क्या भैया? खान साहब, खाना तो आप
सर ऐसा लॉकडाउन का मतलब जानते हैं? लॉकडाउन का मतलब है अपने घर में रहो, एक जगह रहो।
जी जी जी, बगैर भोजन रहो, बगैर भोजन रहो, बगैर पानी रहो, बगैर खाना रहो।
लॉकडाउन का मतलब ये नहीं कि आप पार्क में घूमेंगे। भोजन दे रहे हैं, भोजन के टाइम पे ना आपको पुलिस रोकेगी, ना पुलिस कमिश्नर रोकेगा, कोई नहीं रोकेगा। आपको अगर खाना लेने आ रहे हैं और आप कह रहे हैं सेंटर पे जा रहे हैं, कोई पुलिस वाला नहीं रोकता खाने के लिए। पुलिस भी सुविधा कर रही है खाने की, खाना हम भी दे रहे हैं, खाना पुलिस भी दे रही है, खाना हमारे एमपी भी दे रहे हैं। ये हम चैलेंज करते हैं, कोई भूखा नहीं, पूरी गोल मार्केट चैलेंज कर रहा हूँ, एक आदमी भूखा दिखा दो कि हमारे सेंटर से भूखा गया है।
सारा लेते हैं सब लेते हैं खाना लेकिन गरीब आदमी
और रही पानी की बात यह है,
बहन जी, बहन जी, आपने कहीं चाय की दुकान खोली पाई?
जो हाँ। हाँ? चाय की दुकान तो कहीं नहीं खुली है लेकिन जहाँ खाना बढ़ता है सब खाते हैं यहाँ खाना।
चाय की दुकान
गरीब से गरीब मालदार से मालदार जो खाना लेता है सबको खाना मिलता है यहाँ।
दो टाइम भोजन मिलता है सबको, दो टाइम दिल्ली सरकार दे रही है।
हाँ शाम को भी हाँ शाम को भी लेकिन दिल्ली सरकार को ये देखना चाहिए जो किराए के मकान में है जिनका किराए का घर है उनके घर में राशन बिल्कुल भी नहीं है। और कहते हैं कि घरों में जा जा के हम राशन दे रहे हैं घरों में देख देख के हम राशन दे रहे हैं। हमारा डिब्बा
खान साहब, खान साहब, खान साहब से थोड़ा सा आगे बढ़ जाइए रहा, आपका स्वागत है।
हमारा डिब्बा तेल का भी आटे का भी सब खाली है किसी ने हमारी मदद नहीं करी।
खान साहब एक जवाब सुन लिए ना, जवाब सुन लिए ना खाना का, लो आप खाना भी
देखिए जिसको राशन नहीं मिल रहा हम फॉर्म भरवा रहे हैं। ये इतने सबूत हैं जिनके राशन, ये देखिए ये वो सबूत हैं जिनके
किसी को नहीं। मेरा फॉर्म भरा हुआ है।
कब तक फॉर्म भरा जाएगा?
कई साल से राशन बंद हो चुके हैं।
कब तक फॉर्म भरा जाएगा?
हमारे पांडे जी रोज जाके उनको
कब
कब तक कब
दिलवाते हैं।
तक, कब तक फॉर्म भरा जाएगा?
तक ये फॉर्म आपका भरा जाएगा? ये प्रक्रिया कब तक
ये भरे हुए हैं, ये
किससे
पूरी होगी?
वो है जिनको राशन
भरवाते हैं?
ये प्रक्रिया
राशन नहीं मिला।
दिलवा चुके हैं।
कब तक पूरी होगी फॉर्म भराने का?
साहनी जी, साहनी जी, साहनी जी, वोट लेते समय अरविंद केजरीवाल को पता था, इस मोदी को पता था कि किन गलियों में कितने वोट हैं, कितने पैसे देने हैं।
देखिए, अब मैंने देखा है, मैंने देखा है।
आज इसको ये नहीं पता ये फार्म भरवाता है, ये
ये
सर फार्म नहीं भरवाता
अपनी औकात
फार्म भर रहे
फार्म नहीं है फार्म
दिखाता है, मुर्गा
ये फार्म
नहीं है फार्म नहीं है फार्म नहीं
बनाता है,
ये फार्म
है
ये मुर्गा बनाता है,
ये
फार्म नहीं है फार्म
ये दलाली
फार्म नहीं है, ये
नहीं है
करता है,
फार्म नहीं है, ये फार्म
नहीं है फार्म नहीं है।
गरीबों की पहचान कैसे नहीं कर
नहीं है। ये
ये पहले ये
पाया?
वो लोग हैं जिनके राशन बंद हो चुके हैं, उनको राशन दिलवाया जा चुका है
फार्म नहीं है, ये वो लोग हैं जिनके राशन जिन्होंने साल भर छः महीना आठ महीना जिन्होंने राशन नहीं लिया जाकर दुकान पे, उनका दुकान वाला तीन महीने अगर राशन नहीं लेते हैं तो उनका नाम कटवा देता है। ये घर घर जाकर हमने सर्वे किया है, इसके अंदर आप देख सकते हैं प्रूफ है।
और सबको राशन दिलवाया है।
इनको राशन हम इनको राशन देंगे, इनको सुविधाएँ देंगे।
पचास दिन तो निकल गए सर तो पचास दिन क्या खाया?
ये ये पचास दिन निकल नहीं गए, इनको दिलवाया, इनको दिलवाया, इनको माना,
ये
पचास दिन क्या खाए?
इनको हाँ इनका रिकॉर्ड है।
सारे काम कर, सारे काम करने में, सारे काम करने में इन्होंने तो कहा पचास दिन बीता, पचास दिन तुम
ये भूखे नहीं है, ये भूखे नहीं, ये भूखे नहीं है, ये भूखे नहीं है, ये
लॉकडाउन के
भूखा रहोगे, केजरीवाल भूखा रहेगा, मोदी भूखा रहेगा,
नहीं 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 कोई भूखा नहीं रहेगा, कोई भूखा नहीं है, कोई भूखा नहीं है दिल्ली
सुनिए,
मोदी का गुलाम बना है,
शहर के अंदर
पचास, देखिए,
केजरीवाल की गुलाम बनी जनता।
कोई भूखा नहीं है, आप कोई भूखा नहीं है, कोई
ये कोरोना की महामारी नहीं शिकार हो।
पचास दिन पूरे
भूखा नहीं है,
सोशल
लॉकडाउन के,
कोई भूखा नहीं है।
डिस्टेंसिंग का, सोशल
हमारे तो ये कह जो
ये फर्जी
डिस्टेंसिंग ध्यान रखिए
घरों घर में कहा
लिस्ट नहीं है,
देखिए,
था ना वो घरों में नहीं गया,
ये रिकॉर्ड है, फर्जी लिस्ट
पूरे पचास दिन हो गए लॉकडाउन
घरों में खाना नहीं गया।
नहीं है, ये
हुए,
जी।
रिकॉर्ड है ये।
पचास दिन से कागजी प्रक्रिया ही चल रही है, लॉकडाउन के पूरे पचास दिन हो गए। पचास दिन में अभी तक कागजी प्रक्रिया शुरू नहीं हुई, जबकि केंद्र सरकार के गृह मंत्री अमित शाह जी को मैंने देखा है खुद चुनाव जब दिल्ली की चुनाव हुई थी एकदम विधानसभा की, तो मैं यहीं था, खुद जा कर के वो पर्चा बांटते थे। अरविंद केजरीवाल जी को भी मैंने देखा है गलियों में जा कर के खुद पर्चा बांटते हुए। तो जब वोट लेने की बारी होती है तो गली में जाकर पर्चा लोगों को हैंड टू हैंड देते हैं, और जब उनको राशन मुहैया कराने की बात होती है तो इनके कार्यकर्ता जाके चार महीने तीन महीने तक पेपर ही तैयार करते हैं, यानी पेपर पे ही
नहीं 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 नहीं, गलत बात
ये बिल्कुल
खाना
है,
बिल्कुल
खाएँगे।
सर खान साहब,
गलत बात है।
झूठ बोल रहे हैं आप,
चौबीस
खान साहब, खान
पचास दिन
घंटे,
साहब
बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं।
सिर्फ
बहुत बड़ा सवाल,
ये
ट्वेंटी फोर आवर,
बहुत
केजरीवाल का सिपाही खड़ा है, ये केजरीवाल का सिपाही खड़ा हर घर में राशन पहुँचा रहे हैं।
सिर्फ चौबीस घंटे, सिर्फ चौबीस घंटे,
यह बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं।
चौबीस घंटे, सिर्फ चौबीस घंटे,
आपने
मैं पूरी गोल मार्केट का चैलेंज कर रहा हूँ, पूरी विधानसभा का
दिल्ली दिल्ली
चौबीस घंटे,
चैलेंज कर रहा हूँ अरविंद केजरीवाल की।
सरकार ने, सुनिए सर,
चौबीस घंटे,
कोई एक आदमी ये कहते कि हमें राशन नहीं मिला और भूखा रहा हो।
दिल्ली सरकार ने दिल्ली सरकार ने
सिर्फ चौबीस घंटे सर, सिर्फ चौबीस घंटे,
आम आदमी पार्टी राजनीति
घोषणा की कि मकान मालिक,
सिर्फ चौबीस घंटे।
नहीं करती, काम करती है, जो कहती है वो करके दिखाती है।
सुनिए, दिल्ली सरकार ने घोषणा की कि मकान मालिक किराया नहीं लेगा, मकान मालिक उसको परेशान नहीं करेगा।
सर, सर कितने, सर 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 कितने लोगों को दे पाई दिल्ली सरकार किराया वापस?
आज कितने लोग घर से बेघर हो गए, कितने लोगों को भगा दिया गया, किसी
उनके बनी गुलाम किराया देने वाले, ये शरणार्थी को सम्मान देने वाले लोग बने मजबूर।
किसी को किसी को नहीं, सबको मकान मालिकों ने घर से धक्के मार के बाहर निकाल दिया है कि भैया तुमको केजरीवाल जी अगर कहे हैं किराया माफ़ करने के लिए तो केजरीवाल जी से जाके ले लो और तुम घर खाली कर दो। सबको पीछे लात मारा है, बाहर कर दिया है। और ये केजरीवाल जी या उनका आम आदमी का कोई भी पार्टी आ, ये बोलने को तैयार नहीं है कि हम किराया देंगे।
किराया किराया माफ करने की बात नहीं कही है, किराया माफ करने की बात नहीं कही है, बोला किस्तों में ले लो, किस्तों में ले लेने के लिए बोला है।
इससे किस्तों किस्तों में
और बोला है अगर कोई मकान मालिक घर से बाहर निकालता है, अगर अरविंद जी का आदेश है, अगर कोई भी मकान मालिक,
हाँ तो क्या एक्शन ली, क्या सरकार एक्शन
सबूत लेगा वो ना
तो आप डीएम के पास, आप
ली,
एट ए टाइम
अरविंद है कौन?
फ़ोन
किसी किराए मकान मालिक ने जो किसी को शरण दिया हुआ है उसके ऊपर हुक्म चलाने वाला अरविंद होता कौन है? पैसे दिया क्या? उसके बाप का नौकर लगा क्या?
नहीं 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 नहीं, ये नहीं मना किया, ये उनका घर लेने के लिए नहीं बोला है।
किसी शरणार्थी को मदद कर देना, किसी को अपने घर में बसा लेना, ये उस, उसका अपराध घोषित होता है क्या?
नहीं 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 नहीं, बसाने के लिए नहीं बोला है, बसाने के लिए नहीं बोला है, ये बोला
अपराध घोषित होता है
इतना कोई किराएदार पागल थोड़ी
है, नहीं नहीं बसाने के लिए नहीं बोला है,
क्या है?
किसी को कोई कब्जा करेगा।
माफ करने के लिए नहीं बोला है, लेकिन उन्होंने ये बोला है कि इनसे किस्तों में किराया लिया जाए,
ये बोला, सुनो, ये बोला, सुनो, ये बोला गया अरविंद जी की तरफ से तो जो किराएदार हैं और उनके पास अभी देने के लिए नहीं है, तो सुनो, सुनिए बात सुनिए,
नहीं है तो किस्तों पे देंगे वो,
किस्तों में देंगे आराम आराम।
जब तक लॉकडाउन चल रहा है मकान मालिक उसको नहीं निकालेगा, परेशान नहीं करेगा।
बट निकाल दिया ना।
लॉकडाउन के बाद में भी अगर उसके पास पैसा
कितने लोग निकल गए?
कितने कितने लोग निकल के
देखिए, हज़ारों हज़ार की संख्या में निकाल दिया। मैं आपको बात बताऊं, अभी उत्तम नगर विकासपुरी की घटना है, बिहार के तीन फैमिली ऐसी है जो फ़ोन की थी लॉकडाउन के एक सप्ते बाद ही, जबकि उनका एडवांस किराया था। एडवांस किराया जब सध गया, एडवांस के बदले जो एडवांस दिए जाते, तीन महीने का यहाँ दिल्ली में जो है वो एडवांस लेते हैं, फ्लैट वगैरह लेते हैं या टू रूम सेट लेते हैं, तो वो किराए के लिए मकान मालिक उसको हटा दिया कि आप जाओ, दिल्ली सरकार ने अगर कहा है कि पार्ट पेमेंट में लो या बाद में देना तो दिल्ली सरकार से ले लो और उसी के यहाँ सीएम हाउस में जाके रहो। ऐसे हज़ारों घर ऐसे हैं, हज़ारों मजदूर ऐसे हैं, हज़ारों किराएदार ऐसे हैं जिसका लिस्ट मेरे पास है और आए दिन कॉल आते हैं कि सर मुझे किराए नहीं है जिस वजह से मकान मालिक ने निकाल दिया है। अब उसकी स्थिति है बाल बच्चा लेकर के पार्कों में, रोड पे जा कर के वो अनाथ आश्रम में शरण लिए हुए हैं।
देखो हंड्रेड नंबर पर कॉल करने के लिए सर पूरी छूट है हंड्रेड नंबर पर कॉल करने के लिए।
अब वो मजबूर है अपने घर जाने के लिए। अब केंद्र सरकार, राज्य सरकार की क्या नीति है, क्या सिद्धांत है, वो केंद्र सरकार, राज्य सरकार जनता को स्पष्ट करे, जनता कैसे जिएगी।
उसके लिए मैं बताता हूँ, देखिए।
जी जी, खान साहब खान साहब खान साहब खान साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अरविंद केजरीवाल ने
सुनिए सुनिए सुनिए।
ऐसा मिमिक्री में पहाड़गंज में भी तो होना चाहिए ऐसा।
कितने मकान मालिकों के जेब में पैसे डाले कि हमारे किराएदारों से पैसा मत जी जी, बिल्कुल बिल्कुल आपसे
उस, उसका जवाब मैं दे रहा हूँ ना आपको। उसका जवाब मैं दे रहा हूँ। अरविंद जी ने ये बोला है कि अगर आपके पास पैसे देने के लिए नहीं है, तीन महीने बाद भी आपके पास नहीं है और आपके पास एग्रीमेंट है कि आप किराया देते हैं, तो उसका पेमेंट दिल्ली सरकार करेगी। दूसरे, अगर आपको कोई भी मकान मालिक निकालता है, आप एक सौ बारह पुलिस को कॉल करोगे तुरंत एक्शन होगा। पुलिस को क्लियर निर्देश है हर एसडीएम की तरफ से कि कोई भी मकान मालिक अगर किसी किराएदार को निकालता है तो एट ए टाइम उस पर एफ I R होगी और उससे वो किराया नहीं मांगेगा। और अगर हम जहाँ तक हम नहीं पहुँच पा रहे, वहाँ दिल्ली पुलिस की 112 और 108 नंबर हेल्पलाइन खाना पूछवा रही है और उनकी रहने की व्यवस्था कर रही है।
साहब, सरकारों का कानून पता है। सानी साहब पढ़े लिखे आदमी हो, खान साहब आप पार्टी के एक जिम्मेदार व्यक्ति हो। दिल्ली सरकार कहती है कि एक गरीब को अगर राशन चाहिए, एक अपनी शिकायत करनी है या उसे कुछ मदद चाहिए तो वो एंड्रॉयड टेलीफोन से ई कूपन जैसा या किसी वेबसाइट पे लिंक करके ही वो समाधान कर पाती है। शायद आपको पता है, आप जानते हैं कि नहीं जानते हैं, अरविंद केजरीवाल तो पढ़ा लिखा है, वो जानता है कि नहीं जानता है। टेलीफोन रखने वाला व्यक्ति अमीर की गिनती में आता है, गरीब तक कैसे पहुंच पाता है? मैं प्रश्न पूछ रहा हूं।
सर, आज के टाइम में कोई गरीब ऐसा नहीं जिसके पास यहाँ मोबाइल नहीं है। इतने आदमी खड़े हैं, बताओ किसी के पास मोबाइल है या नहीं है।
यानी सुनिए, मनमोहन सिंह, मनमोहन सरकार याद आ रही है, गरीब है नहीं कोई।
ये मन मानो को छोड़ दीजिए, आप दिल्ली सरकार को बात कीजिए। दिल्ली सरकार की सुनिए।
जहां, जहां सरकारें ये कहती है सानी साहब कि पैंतीस रुपया कमाने वाला शहर का व्यक्ति अमीर है, छब्बीस रुपया देहात का व्यक्ति कमाने वाला गरीब है। क्या लगता है छब्बीस में पेट भर जाता है?
देखिए, सरकार जो घोषणा करती है तो सरकार अपना खुद देखे ना, छब्बीस रुपये के आप मैं पचास रुपये देता हूँ सरकार को, वो घर चला के देखे, वो सौ रुपये देता हूँ वो घर चला के देखे। घर जो चलाता है छब्बीस रुपये में और पचास रुपये में, उन मजदूरों को पता है। मोबाइल खरीद लेना, मोबाइल आज के समय में क्या है, मोबाइल कोई भी व्यक्ति है पैसा जमा करता है थोड़ा बहुत, मोबाइल के बिना तो कोई काम चलता ही नहीं। आज के समय में कॉन्टैक्ट में रहना है, आपको अपनों से नज़दीक रहना है, तो या कोई बिजनेस कर रहे हैं, एक सब्जी वाला भी सब्जी का रेट पूछना होता है तो उसके लिए भी मंडी का एक नंबर रखना होता है, वो भी एक मोबाइल रखता है। इसका मतलब नहीं कि वो धनी व्यक्ति हो गया है। मोबाइल रखने वाला, मोटरसाइकिल रखने वाला धनी व्यक्ति नहीं हो जाता। ये धनी व्यक्ति के कैटेगरी में वो लोग आते हैं जिसका अपना मकान और चार चक्का गाड़ी हो।
खान साहब खान साहब खान साहब खान साहब, एक गरीब कहाँ जाए?
उसका जवाब मैं देता हूँ। देखिए, मैं बताता हूँ, ये नीति सेंट्रल गवर्नमेंट की है कि हम हेल्थ इंश्योरेंस उसको देंगे जिसके पास मोबाइल नहीं है, जिसके पास मोटरसाइकिल नहीं है, जिसके पास टीवी नहीं है, जिसके यहाँ मकान नहीं है।
एक गरीब।
अरविंद केजरीवाल की ये नीति है कि आप पटरी पे रहते हैं, मोबाइल है, मोटरसाइकिल है, आपके पास बाइक है, कार है, हम सबको पंद्रह लाख रुपए तक का हेल्थ इंश्योरेंस देते हैं। किसी भी हॉस्पिटल में जाके, अगर दिल्ली सरकार का कोई भी हॉस्पिटल आपका तीस दिन तक का ऑपरेशन नहीं करता, आप प्राइवेट हॉस्पिटल में जाकर ऑपरेशन कराओ, दिल्ली सरकार उसका पंद्रह लाख रुपए तक की पेमेंट करती है।
बात मजदूरों की कैटेगरी की हो रही है, बात यहाँ पे इलाज की नहीं हो रही है, बात इलाज की नहीं, बात गरीबों की कैटेगरी, अमीरी और गरीबी की कैटेगरी की हो रही है।
चैलेंज है हमारा। भाई साहब, हम दिल्ली की बात करेंगे, हमारी सरकार दिल्ली में है तो हम दिल्ली की बात करेंगे। दूसरे, हमारी मजदूरी कम से कम पाँच सौ तिरसठ रुपये से स्टार्ट है।
आज ये बताइए मोबाइल,
खान साहब, पाँच किलो राशन के लिए, पाँच किलो राशन के लिए दस हज़ार का मोबाइल ज़रूरी है।
नहीं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है।
ये कहता है अरविंद केजरीवाल।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं कहता अरविंद केजरीवाल।
दिल्ली का सीएम का ऐलान है, ये कहता है
नहीं नहीं
अरविंद केजरीवाल ये नहीं
केजरीवाल।
नहीं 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 नहीं
कहता।
आप ये बताइए,
नहीं नहीं
बोलो सर, क्यों नहीं कहता?
अरविंद केजरीवाल ये कहता है कि आपके पास
नहीं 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 नहीं
ई
मोबाइल नहीं, हम खाना
ऐसी कोई
कूपन क्या है?
देंगे।
ई कूपन क्या है?
नहीं नहीं। ई कूपन जो है ई कूपन देखो मेरी बात D C W D C W दिल्ली आपदा दिल्ली आपदा प्रबंधन बात तो सुन लो सर दिल्ली दिल्ली आपदा प्रबंधन बोर्ड दिल्ली आपदा प्रबंधन बोर्ड के तहत हम लोगों ने जिन लोगों के राशन कार्ड के ई कूपन भरे हैं वो हमारे डी सी डब्ल्यू जी के जो लड़के हैं उनके मोबाइल पे उनका
बोलो, इनको घर क्यों नहीं भेजा गया? ये घर क्यों नहीं जा पाए? आज इनके पास मोबाइल नहीं है, ये फार्म नहीं भर सकते, पढ़ाई नहीं किए, उसके बाप के गुलाम बन गए। हम फार्म भरेंगे अपने घर जाने के लिए।
अपने मोबाइल से भरवाए हमने।
कूपन आया है और हमने उनको राशन दिलवाया सुनिश्चित किया।
राशन दे भी दिया, कल भी दे दिया और आज भी दिया राशन।
चाहे उनके पास मोबाइल छोटा था या बड़ा था मामला ये नहीं है।
सर सर जी।
देखिए पूरी दिल्ली की समस्या की बात हो रही है। एक कालीबाड़ी इलाका या सीपी का इलाका या एक कनॉट प्लेस का ले लीजिए, या आप यहाँ जो है पहाड़गंज का ले लीजिए, इससे पूरी दिल्ली ठीक नहीं हो जाती है। पूरी दिल्ली की समस्या को देखना होता है। कई वर्ग में लोग बटे होते हैं, कहीं मोबाइल की व्यवस्था नहीं है, किसी के पास मोबाइल नहीं है। आज आपने घोषणा कर दिया है कि बिहारी जो मजदूर है वो जाएं, लेकिन ऑनलाइन फॉर्म भर दे। किसी मजदूर को पता नहीं है कि डीसी कहाँ होता है, एसीपी कहाँ से होता है, मेडिकल कहाँ से कराना होता है।
खान साहब, कितनी
हर आदमी
क्यों
उम्र आपकी?
हर आदमी,
लपेट रहे हैं आप?
कितनी उम्र है आपकी? उम्र बताओ।
क्यों लपेट रहे हैं आप?
मैं आपसे उम्र पूछना चाहता हूँ।
मेरी उम्र हाँ मेरी उम्र चौवन साल है।
चौवन साल हो गए, कितनी महामारी आई है देश में, कितने रोग आए हैं।
बिल्कुल चौवन साल उम्र है। मेरे
आज आप कोरोना के माध्यम से देश को गुलाम बनाना क्यों चाहते हो?
सबसे बड़ी आपदा आज के टाइम में जो पूरी दुनिया में है,
इसके पहले कितनी आपदाएँ आई थी?
इससे पहले इतनी बड़ी कोई आपदा नहीं आई।
कभी कोई गुलाम नहीं बनाया जब गुलाम बना दिया।
इतनी बड़ी आपदा पूरी दुनिया में नहीं आई। छोटे छोटे देशों में आती है, ये पूरे देश में है, पूरे हिंदुस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में है। और पूरी दुनिया का हाल यही है कि हर आदमी परेशान है। फिर भी दिल्ली आज के टाइम में पूरी दुनिया में नंबर वन है सुविधा पहुँचाने में, गरीबों को खाना देने में। <coughs> मेरे पास सबूत अभी मोबाइल में है कि जो लोगों ने भेजा जी हमें इतना राशन मिल चुका, क्या ये राशन ठीक है, चीनी चावल और डबल डबल मिल रहा है। कहो तो मैं अभी मोबाइल में दिखा सकता हूँ जो लोग मुझे पूछ के भेज रहे हैं कि जी पिछली बार हमें अट्ठाईस किलो मिला था, अब हमें साठ किलो।
आप।
हमेशा घूम फिर के चावल और गेहूँ पे दाल पे चले जाते हैं।
तो वो मिला क्यों मिला?
चावल आटा पे ही है ये लोग।
ये चावल दाल क्या समझते हैं आप? बहुत सारे लोग हैं जिनके पास चावल दाल है, बट वो लॉकडाउन से निजात चाहता है, उसके लिए क्या व्यवस्था की आपकी सरकार ने?
कुछ भी नहीं है
उसके लिए हमने व्यवस्था बता तो दिया है। हमारा कल से फार्म अपलोड हुआ है, जिसके पास फार्म भरने की सुविधा नहीं, हमारे पांडे जी यहाँ भर रहे हैं, हर इलाके में हमारे अपने बंदे बैठे हुए हैं पूरे।
कहो पांडे जी, कितने लोगों को फ़ायदा दी भैया?
सर जी ऐसा है कि ये अभी ये जो वक्त है इस तरीके का नहीं है कि आप हमारे किसी भी विषय पर राजनीति कीजिए कि हमने ये नहीं किया, हमने वो नहीं किया।
देखिए, राजनीति
पहली बात तो इस महामारी में ये नहीं नहीं
राजनीति कौन कर रहा है?
राजनीति तो आप लोग कर रहे हैं,
नहीं नहीं नहीं
अरविंद
जनता राजनीति
आप आप
केजरीवाल का
कर रही है।
आपके सवाल, आपके जो सवाल है, आपके आपके जो सवाल है आपके बिल्कुल मिलेगी चाय।
फरमान है। आप घर में पानी, इस पार्क में पानी कहाँ मिलेगा? चाय कहाँ मिले? मुझे चाय चाहिए, मुझे चाय चाहिए, मुझे चाय कौन देगा?
हाँ चाय आप चाय आप अपने चाय आप
किसी के बाप का नौकर लगा हूँ क्या मुझे चाय नहीं मिलेगी?
चाय बिल्कुल बिल्कुल मैं सरकार ठीक है, मैं सरकार से प्रार्थना करता हूँ कि लोगों को चाय पिलाया जाए।
गुलाम हिंदुस्तान में हूँ, अंग्रेज़ों का शासन है क्या ये?
मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूँ सरकार से भी, जो भी सरकारें काम कर रही है, चाहे वो केंद्र सरकार काम कर रही है, राज्य सरकार।
जी खान साहब, चाय दे पाएँगे सबको?
हाँ बिल्कुल, हम सीएम साहब पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ज़रूरत की चीज़ों की सारी दुकान खुलें, उसमें चाय की भी दुकान है, लेकिन उसमें कंडीशन यही है कि वो दूरी
इस साल इस
बहुत
बना के रखेंगे।
साल इस साल घोषणा हो जाएगी, इस साल घोषणा हो जाएगी, सरकार से पूछें आप अरविंद
बहुत अच्छा केजरीवाल ने सोचा।
सरकार
अगली
केजरीवाल जी से कि इस साल घोषणा हो जाएगी।
सरकार पिछले चार सुनिए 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 सुनिए
दारू तो दे दिए, ई कूपन भरो।
दारू से पहले चाय की आवश्यकता
एक
सुनिए सुनिए
थी,
शराबी कूपन भरेगा।
सुनिए सुनिए सुनिए
दारू से पहले चाय की
वाह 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 रे दारू वाह।
सुनिए सुनिए, मैं बताता हूँ।
आवश्यकता थी ना, गरीबों को चाय चाहिए थी। चाय से सुबह होता है, चाय से शाम होता है, गरीबों की दो कप चाय चाहिए था सुबह शाम, उनको आप दारू पिला रहे हो। केंद्र सरकार और राज्य सरकार क्यों बेवकूफ़ बना रहे हो आप जनता को? जनता बेवकूफ़ नहीं है, आने वाले समय में इसका इंसाफ जनता करेगी।
इतनी निकम्मी सरकार हिंदुस्तान की बनी, एक गरीब को चाय तो नहीं दे सकती, दे देती है दारू।
केंद्र सरकार की, केंद्र सरकार की बात करें, अड़सठ अड़सठ मैं दारू नहीं पीता, पच्चीस वर्षों से दिल्ली में रहता हूँ, कभी मैंने दारू पिया नहीं।
सानी साहब, आपने दारू खरीदा था क्या कभी? अरे सर, ये कूपन का जमाना आ गया है, दारू पी सकते हैं।
जो पीते होंगे, जिनकी आदत होगी पीने की, वो अपना लाइन में लगे हैं।
खान साहब, रमज़ान में रमज़ान में बहुत अच्छा तोहफा दिया है केजरीवाल सरकार।
सर देखिए, हमारे लिए तो दारू कल भी बेकार थी और आज भी और कल भी बेकार रहेगी। हमारे यहाँ तो उसका नाम लेना भी गुनाह है। मैं जिस कौम से हूँ।
और चाय नहीं पी सकते, और चाय नहीं पी सकते ना, चाय नहीं पी सकते।
दूसरे चाय का मसला सुनिए, परसों डिप्टी सीएम ने क्लियर बोला है कि जिन चीज़ों को सेंट्रल गवर्नमेंट ने सुविधा दिया वो सारे खुलवाने के लिए तैयार हैं, लेकिन कुछ दुकानें पुलिस अपनी मर्ज़ी से नहीं खोलने दे रही है।
कुछ दुकानें ये कहती है रमज़ान में हर मुसलमान रमज़ान का महीना सम्मान से मनाता है, पाक महीना है, उन्हें तो चाय चाहिए नहीं, और कुछ लोगों को चाय चाहिए, उनके लिए दारू दे दो,
ना, बिल्कुल नहीं चाहिए, बिल्कुल चाहिए। अभी अभी जाके देखो, अभी मैं सुबह जब दरियागंज में जाता हूँ, वहाँ चाय की दुकान खुली हुई है, हॉस्पिटल के सामने चाय की दुकान खुली हुई है।
और उनके लिए दारू दे दो, चाय मत दो। चाय बेचने वाला हिंदुस्तान में नहीं रहेगा सानी साहब, चाय बेचने वाला हिंदुस्तान में नहीं रह सकता।
देखिए, चाय बेचने की जो चर्चा है, माननीय प्रधानमंत्री जी जब 2014 में प्रधानमंत्री बने थे तो बहुत चर्चा चली थी कि एक चाय बेचने वाला प्रधानमंत्री जी बने हैं। उन्होंने क्या किया, अड़सठ हज़ार करोड़ रुपए उद्योगपति को माफ़ कर दिया, नीरव मोदी हो या विजय माल्या हो, और खुद अड़सठ सौ करोड़ रुपए की एक निजी फ़्लाइट उन्होंने अपने लिए बनवाया है। जिस गरीबों को देना चाहिए, सौ करोड़ भारत सरकार खर्च नहीं कर सकती है गरीबों पे। अभी ट्रंप आए थे, दो घंटे में उन्होंने एक सौ करोड़ रुपए खर्च कर दिए उनको आ, स्वागत करने में। तो ठीक है, आप स्वागत करते हैं मेहमान को, अच्छी बात है, हमारा भारत भारत का नाम रोशन होगा, ये भी अच्छी बात है। बट आज गरीबों को सौ करोड़ खर्च करने की बात है। अभी हज़ारों करोड़ रुपया आपके प्रधानमंत्री पीएम केयर्स में आए हैं, वो पैसा का हुआ, किसको आपने मदद करी? कोई ऐसा बता दीजिए राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा।
तेरह हज़ार करोड़ रुपया प्रधानमंत्री रिलीफ ने दिया था। अब तक इनके खान साहब के विद्यालय में अड़तालीस पैकेज थे, मैंने काउंटिंग किया खान साहब। तेरह हज़ार करोड़ में अड़तालीस पैकेज सेंट्रल गवर्नमेंट का था। बाकी आपने क्या दिया?
सिर्फ़ जो अड़तालीस पैकेट हमारे पास आए, तुम्हारे सामने आए हैं और वो हमने बांट भी दिए कल और परसों में हमने वो बांट दिए और आज भी हमने बांटे हैं, क्योंकि हमने पास रखना अभी कुछ नहीं, आप बाकी जो अनाज है वो हमारा दिल्ली सरकार का रेगुलर बट रहा है।
हाँ वो बांट दिए, ठीक है। और कितने लोगों को बांटे? किसको किसको बांटे? रेगुलर बांट रहे आपने राशन पाया, किसी ने इसमें राशन पाया?
बिल्कुल, कल भी बटा, आज भी बटा, परसों बटा।
किसी को राशन खाना बनाने के लिए, धुआँ जलाने के लिए आदेश है? बोलो, क्या है? क्या है?
मैं मैंने ये कहा है कि कोई भी व्यक्ति भूखा नहीं है, आप इस बात के लिए डिबेट मत कीजिए। लेकिन जहाँ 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 केंद्र सरकार की, जहाँ जहाँ केंद्र सरकार की सत्ता है उनका फंड रोका जा रहा है।
भूखा का मतलब क्या होता है? भूखा का मतलब क्या होता है? भूखे में भूखे में इनका भोजन।
मेरी बात सुनिए, दिल्ली को एक रुपए भी फंड नहीं दिया गया। जहाँ जहाँ इनकी सत्ता नहीं है वहाँ वहाँ फंड को लेट करके जानबूझ के लेट किया जा रहा है कि हम जो व्यवस्थाओं को लेकर इस महामारी में दिन रात लड़ रहे हैं।
लोगों को दारू बांटने वाला केजरीवाल हो गया कंगाल।
हाँ। अरे कंगाल नहीं हो गया, कंगाल नहीं हो गया सर, किसने कहा कंगाल?
इसके पास कहीं से पैसा नहीं आ रहा। अब पार्टी चुनाव नहीं लड़े।
नहीं, कंगाल नहीं है, कंगाल नहीं है, खाना नहीं दे रहे।
क्या है उसके पास? खाना देने की औकात नहीं, पानी पिलाने की, चाय पिलाने की, दूध देने की औकात नहीं।
अरे पिला रहे सर, चाय भी पिला रहे सर, ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है।
दूध क्यों नहीं बांटता? दूध लेने के लिए पैसा नहीं लगता।
दूध दूध की दुकानें खुली हुई है सर, दूध की दुकानें खुली हुई है दिन रात।
देखिए, हम राजनीति सुनिए, मैंने पहले दिन भी ये कहा था और आज भी ये कह रहा हूँ, दिल्ली सरकार की जितनी दूध की योजना है वो सारी चालू है, दिल्ली सरकार की राशन की योजना सारी चालू है, दिल्ली सरकार बाहर भेजने और अभी जो लड़के आए हैं बिल्कुल फ्री आए हैं।
सर, इम्यूनिटी इम्यूनिटी बढ़ाने की बात कर रहे हैं, कोरोना से हटने के लिए इम्यूनिटी की एक शब्द आया है, ताकत।
देखिए देखिए कोरोना कोरोना मैं मैं बता रहा हूँ आपको, कोरोना जो वायरस है बहुत भयावह वायरस है और ये इससे सबको सबक लेना चाहिए, सीख लेना चाहिए।
यूरिया युक्त आइटम खा रहे हो, आपको इम्यूनिटी कहाँ से आएगी?
राज्य सरकार और केंद्र सरकार को भी सीख लेना चाहिए, हम लोग तो सीख ले ही रहे हैं। लॉकडाउन करना ही समस्या का समाधान नहीं है। लॉकडाउन से लड़, ये जो है कोरोना से लड़ना होगा। जो आर्थिक स्थिति है अभी दिल्ली का, इसे व्यवस्थित रूप से खोलना होगा। गरीबों को रोज़गार मिलनी चाहिए। जो रिक्शा चालक है, टेंपू चालक है या जो रेहड़ी पटरी लगाने वाला है, उसको रोज़गार मिलना चाहिए, तभी स्थिति नियंत्रण में हो पाएगी। वरना आप चावल दाल खिचड़ी करते रहिए और जनता मरती रहेगी और ये आप करते रहिए, इससे कुछ होने वाला नहीं है। सरकार को ध्यान देना चाहिए। राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों जिम्मेदार है। ऐसा नहीं कि दिल्ली गवर्नमेंट ही जिम्मेदार है इसके लिए, केंद्र सरकार भी की उतनी ही जिम्मेदारी बनती है जितना कि राज्य सरकार की जिम्मेदारी बनती है। आज सबसे ज़्यादा अगर पिटाया है किसी ने, ठोकरें खाई है किसी ने तो वो प्रवासी मजदूर खाया है। इस पर कोई सरकार काम नहीं कर रही है।
कोरोना का बहाना है, गरीबों को मिटाना है। सारी सरकारें कहीं ना कहीं इसी मिशन पे काम करती है। एक भूखे व्यक्ति को कहती है मोबाइल से कूपन भरो। वाह हिंदुस्तान, वाह केजरीवाल, वाह मोदी, तेरे राज्य में गरीब नहीं रहेगा, तुम रहोगे। तुम गरीबों का वोट लेते समय सौ रुपया दे देना, दारू पिएगा तुझे वोट दे दे।